दोस्तों, बीते कुछ हफ्तों से एफ फोर वन फोर इंजनों के टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेकर कई तरीके के खबर आया है। दोस्तों, एक तरफ जहां पे अमेरिका के तरफ से एफ फोर वन फोर इंजनों के टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेकर थोड़ा बहुत अनाकनी किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ खबर ये भी है कि अमेरिका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिका दौरे से पहले शायद जेट इंजन के डील के जो इशू है उसे सॉल्व करके जेट इंजन के डील को क्लियर कर देगा। पर वहीं पे दोस्तों, अगर अमेरिका के तरफ से इस मुद्दे को सॉल्व नहीं किया जाता और भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं किया जाता है तो भारत के लिए ये दोहरा चैलेंज बन सकता है। एक तरफ जहां पे इससे एयरक्राफ्टों के जो प्रोजेक्ट है वो थोड़ा डिले होगा और भारत को अन्य इंजनों के तलाश करना पड़ेगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ अगर इंजनों के टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भारत को नहीं मिलता तो एयरक्राफ्टों के जो ओवरऑल ऑपरेशनल कॉस्ट है वो काफी बढ़ जाएगा। इससे दोस्तों भारत को तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क टू वेरिएंटों को एक्सपोर्ट मार्केट में उतारने में काफी अधिक मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और दोस्तों इससे एक्सपेक्टेड ऑर्डर भी काफी घट सकता है। वैसे अगर देखा जाए तो भारत के एयरक्राफ्टों को काफी पसंद किया जा रहा है और तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्ट जहां पे कई सारे देशों के पसंद के लिस्ट में है, तो उसी तर्ज पे माना जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भी अगर भारत के द्वारा एक्सपोर्ट मार्केट में उतारा जाता है तो इन एयरक्राफ्टों को भी कई सारे देश खरीद सकता है, क्योंकि ये एक मीडियम क्लास के एयरक्राफ्ट होने के साथ साथ एक ताकतवर तरीन एडवांस एयरक्राफ्ट भी है और पूरा वर्ल्ड वाइड जहां पे मिग ट्वेंटी नाइन मिराज जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल हो रहा है उन एयरक्राफ्टों को रिटायर कर सकेगा। अब दोस्तों, किसी भी देश को अगर एक्सपोर्ट मार्केट में सफलता हासिल करना है तो सबसे पहले अपने इक्विपमेंटों के कॉस्ट को कम करना पड़ता है। और दोस्तों, अगर इक्विपमेंट के कॉस्ट कम भी हो जाता है लेकिन इक्विपमेंटों के ऑपरेशनल कॉस्ट अधिक होता है, मतलब इसे ऑपरेट करना महंगा होता है, तो दोस्तों ये एक्सपोर्ट मार्केट के लिए घातक होता है। और रिपोर्ट के मुताबिक भारत को अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं मिलता तो भारत के तेजस मार्क टू के यही ऑपरेशनल कॉस्ट कई गुना अधिक बढ़ सकता है। दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से फिलहाल इंजनों को लोकली असेंबल करने के साथ साथ इंजनों को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो की कंपोनेंट और पार्ट्स का आवश्यकता होता है उसे भी लोकली तैयार करने का एक इरादा रखा जा रहा है, जिससे कि इंजनों के प्रोडक्शन को भी स्टेबलाइज किया जा सकेगा और इंजनों में जो रिप्लेस्ड यूनिट या रिप्लेस्ड कंपोनेंट होता है उसका भी सप्लाई को स्टडी रखा जा सकेगा। अब दोस्तों, अगर ऐसे पार्ट जो रिपेयर और मेंटेनेंस के दरमियान इस्तेमाल होता है वो अगर अच्छे से अवेलेबल नहीं होता है तो एयरक्राफ्ट के जो ऑपरेशनल रेडीनेस या प्रिपेयर्डनेस होता है वो घट जाता है और बार बार अगर ऐसे कंपोनेंटों को इंपोर्ट किया जाता है तो जो इंपोर्ट कॉस्ट है वो भी बढ़ता है। दोस्तों, इसी तरीके के चुनौती का सामना भारत के सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के फ्लीट के लिए भी करना पड़ रहा है, क्योंकि काफी हद तक बड़े मात्रा में इसके पार्ट्स को भारत के द्वारा रशिया से इंपोर्ट किया जाता है और यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के बाद ऐसे पार्ट्स का सप्लाई काफी घट गया है। अब दोस्तों, तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को काफी बड़े मात्रा में इंडिजीनियस पार्ट्स से तो लैस किया जा रहा है, लेकिन एयरक्राफ्ट के जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है मतलब इंजन, ये संपूर्ण रूप से विदेशी इंजन है। और दोस्तों, इंजन एक ऐसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है जिसमें कि थोड़ा बहुत खामी या थोड़ा बहुत मेंटेनेंस के कमी होने पर भी एयरक्राफ्ट को फ्लाई वर्दी नहीं रखा जा सकता। दोस्तों, एक्सपर्टों की तरफ से बताया जा रहा है कि भारत तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों को लोकली इसलिए प्रोड्यूस करना चाहता है ताकि एक लोकल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी के साथ साथ एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो जाए जो एंटायर प्रोडक्शन में सपोर्ट कर सके। और दोस्तों, ये भारत के जो सेल्फ रिलायंस मतलब आत्मनिर्भर भारत के संकल्प है उसे तो मजबूत करेगा ही, साथ में अन्य देशों के ऊपर से जो डिपेंडेंसी है उसे भी घटाएगा। अब दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों में जनरल इलेक्ट्रिक के F four इंजनों के इस्तेमाल का इरादा रखा गया है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जनरल इलेक्ट्रिक असल में जेट इंजनों के फील्ड में दुनिया के सबसे लीडिंग कंपनी है। कई सारे फाइटर एयरक्राफ्ट से शुरू करके कई सारे कॉमर्शियल एयरक्राफ्टों में भी जनरल इलेक्ट्रिक के इंजनों का इस्तेमाल होता है। और दोस्तों, कंपनी के तरफ से ऑलरेडी अपना इरादा जताया जा चुका है कि कंपनी भारत में इंजनों के मैन्युफैक्चरिंग को करने के लिए तैयार है और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के लिए भी तैयार है। और इसीलिए कंपनी की तरफ से अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन मतलब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के सामने एक अप्रूवल को लेकर भी प्रस्ताव रखा गया है, लेकिन बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से अब तक इसे लेकर क्लियरेंस नहीं दिया गया। और दोस्तों, जब तक ये क्लियरेंस नहीं मिलता तब तक जनरल इलेक्ट्रिक जैसे कंपनी चाहते हुए भी भारत में इंजनों के मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकता। आशा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिका दौरे के दरमियान अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इंजनों को मैन्युफैक्चर करने को लेकर क्लियरेंस दे दिया जाए। अब दोस्तों, खाली इंजनों को मैन्युफैक्चर करना होता तो शायद अमेरिका की तरफ से अब तक क्लियरेंस दे दिया गया होता, पर भारत इंजनों के मैन्युफैक्चर के साथ साथ इंजनों के वेट और ड्राई दोनों सेक्शन के ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफर चाहता है। दोस्तों, भारत की तरफ से तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेकर इंजनों को जहां पे संपूर्ण रूप से इंपोर्ट किया गया है, तो वहीं पे भारत तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को इस तरीके से आगे नहीं बढ़ाना चाहता है, क्योंकि आने वाले समय में क्या होगा, किस तरीके से कुछ ग्लोबल इशू के कारण सप्लाई चेन बाधित हो सकता है, इसे लेके भी नहीं कहा जा सकता। और दोस्तों, भारत इसके कारण अपने एयरफोर्स के बेड़े को कमजोर नहीं कर सकता। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि भारत फ्री फोकट में इन इंजनों के टेक्नोलॉजी नहीं चाहता, बल्कि भारत बड़े मात्रा में ऐसे एयरक्राफ्टों को बनाएगा जिसके लिए बड़े मात्रा में इंजन चाहिए, जबकि दूसरी तरफ एक स्वदेशी इंजन को बनाने के लिए भी ज्वाइंट वेंचर का प्रस्ताव रखा गया है, जिसके अंतर्गत भी जनरल इलेक्ट्रिक को बड़ा डील मिल सकता है। अब दोस्तों, भारत अगर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के इंजनों को लेकर अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट होता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंडियन एयरफोर्स के एक बहुत बड़ा बेड़ा अमेरिका के भरोसे रह जाएगा, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े से लगभग 10 से 12 स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों को रिटायर किया जाएगा, जिनमें तीन तीन स्क्वाड्रन के मिग 29 और मिराज 2000 और करीबन छह स्क्वाड्रन के जैगुआर एयरक्राफ्ट है। ऊपर से दोस्तों, अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं होता है और भारत अगर इन इंजनों को अपने बलबूते पे मेंटेन नहीं कर सकता तो एयरक्राफ्टों को अगर एक्सपोर्ट किया जाता है तो उन एयरक्राफ्टों के भी सर्विसेबिलिटी के ऊपर असर पड़ेगा। ऊपर से दोस्तों, अगर सप्लाई चेन भी स्ट्रांग नहीं होता है तो भारत अपने बेड़े के एयरक्राफ्टों के साथ साथ एक्सपोर्ट किए गए एयरक्राफ्टों को भी तय समय पे मेंटेन नहीं कर पाएगा, जिससे कि भारत के द्वारा सप्लाई किया हुआ हथियारों के ऊपर कई तरीके के सवाल उठ सकता है और एक्सपोर्ट मार्केट में भारत का एक नेगेटिव छवि पैदा होगा। कुल मिलाकर दोस्तों, माना जा रहा है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर खाली भारत के एयरक्राफ्टों को स्वदेशी करने के लिए ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि एयरक्राफ्टों के भविष्य भी इसके ऊपर टिका हुआ है और एयरक्राफ्ट के ऑपरेशनल कॉस्ट भी अगर कम करना है तो भारत को ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ इंजन चाहिए। और दोस्तों, मेरा मानना यहाँ पे यह है कि अगर अमेरिका अपने इंजन के टेक्नोलॉजी नहीं देता है तो भारत को अगर डिले सहन करना पड़े तब भी थोड़ा डिले सहन करते हुए अन्य इंजनों के साथ आगे बढ़ना चाहिए और वो भी संपूर्ण टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ। दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे भारत एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले जेट इंजन को लेकर स्ट्रगल कर रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ इसरो के रॉकेटों में इस्तेमाल होने वाले इंजन को लेकर भारत को हाल ही में एक बहुत बड़ा सक्सेस मिला। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक इसरो मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के तरफ़ से एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट मतलब 100 टन के एलओएक्स मीथेन इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जा रहा है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट में भारत को अपना शुरुआती सक्सेस मिल चुका है और हाल ही में ही इसके एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन का सक्सेसफुल परीक्षण किया गया जो कि 20 टन के एलओएक्स मीथेन इंजन है। अब दोस्तों, इस इंजन का महत्व ये है कि इसमें लिक्विड ऑक्सीजन को ऑक्सीडाइजर के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और मीथेन को एज ए फ्यूल इस्तेमाल किया जाना है। और इसे स्पेस में अवेलेबल वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे रिसोर्स के द्वारा ही सिंथेसाइज किया जा सकता है। अब दोस्तों एलओएक्स इंजन को भविष्य के स्पेस के एक बेहतरीन इंजन के रूप में देखा जा रहा है, जो कि आने वाले समय में स्पेस के टेक्नोलॉजी को संपूर्ण रूप से बदलेगा और अन्य ग्रह तक जाने के सपने को पूरा कर सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक केरला के त्रिवेंद्रम में स्थित इसरो के लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर में इसके ऊपर काम किया गया। दोस्तों, यही वो सेंटर है जहां पे इसरो के ज़्यादातर इंजनों के डेवलपमेंट का काम होता है और इंजनों के रिसर्च के ऊपर भी यही पे ही काम होता है। और फ़िलहाल इसरो के द्वारा जितने भी स्वदेशी इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है, उन सभी के डिज़ाइन और डेवलपमेंट का काम यही पे ही हुआ है। अब दोस्तों, देखा जाए तो दुनिया में लगभग सभी स्पेस agencies एलओएक्स इंजनों के तरफ़ आगे बढ़ रहा है ताकि वो अपने स्पेस प्रोग्राम को भविष्य तक ले जा सके। और इसी तर्ज पे इसरो के तरफ़ से भी अपने इस एम्बिशियस सौ टन के एलओएक्स इंजनों को डेवलप करने का प्रोग्राम को शुरू किया गया, जिसमें ये पहला सक्सेस यह दर्शाता है कि जल्द ही इसरो को और एक बड़ा अचीवमेंट मिलेगा, जो कि आने वाले समय में इसरो के जो स्पेस लॉन्च व्हीकल्स है उसके भविष्य को ही चेंज कर देगा। दोस्तों, देखा जाए तो अब इसरो के द्वारा कई तरीके के अलग अलग स्पेस लॉन्च व्हीकलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनमें पीएसएलवी, जीएसएलवी जैसे व्हीकल तो है, साथ में एसएसएलवी व्हीकलों को भी बनाया जा रहा है। दोस्तों, भारत के पीएसएलवी लॉन्च व्हीकलों को अगर देखा जाए तो इसके फ़र्स्ट स्टेज में रॉकेट बूस्टर, सेकेंड स्टेज में विकास इंजन, थर्ड स्टेज में एस सेवन इंजन और फोर्थ स्टेज में दो एल टू फाइव इंजन का इस्तेमाल किया जाता है। और विकास इंजन असल में भारत के द्वारा ही बनाया हुआ लिक्विड फ्यूल्ड रॉकेट इंजन है, जिसमें कि अनसिमेट्रिकल डाइमिथाइल हाइड्रोजन को एज ए फ्यूल और नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड को एज ए ऑक्सीडाइजर इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों, ये विकास इंजन भारत के द्वारा और भी व्हीकलों में इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनमें जीएसएलवी और जीएसएलवी मार्क थ्री भी शामिल है। माना जा रहा है कि जो नए इंजनों का डेवलपमेंट होगा, ये शायद विकास इंजनों को ही भविष्य में रिप्लेस करे या फिर कहे तो विकास इंजनों के साथ ही इस्तेमाल हो।